सादत हसन मंटो का अफसाना पेशे खिद्मत है आर्टिस्ट लोग ये अफसाना आरिफ अमीन ड्रामाटिक रीडिंग के लिए पढ़ा जा रहा है जमीला को पहली बार महमूद ने बागे जनाह में देखा वो अपनी दो सहीलियों के साथ चहल कदमी कर रही थी सब ने काले बुरके पहने थे मगर नकाबें उल्टी हुई थी महमूद सोचने लगा कि ये किस किसन का पर्दा है कि बुरका ओडा हुआ है मगर चहरा नंगा है आखिर इस पर्दे का मतलब क्या महमूद जमीला के हुसन से बहुत मतासिर हुआ वो अपनी सहीलियों के साथ हस्ती खेलती जा रही थी महमूद उसके पीछे चलने लगा उसको इस बात का कतन होश नहीं था कि वो एक गैर इखलाकी हरकत का मुर्तकिब हो रहा है उसने सैंक्डो मरतबा जमीला को घूर घूर के देखा इसकी इलावा एक दो बार उसको अपनी आँखों से इशारे भी किये मगर जमीला ने उसे दर खोरे इतना ना समझा और अपनी सहेलियों के साथ बढ़ती चली गई उसकी सहेलियां भी काफी खुबसूरत थी मगर महमूद ने उसमें एक ऐसी कशिश पाई जो लोहे के साथ मकनतीस की होती है वो उसके साथ चिमट कर रह गया एक जगह उसने चुरत से काम लेकर जमीला से कहा हुजूर अपना नकाब तो संभालिये हवा में उड़ रहा है जमीला ने ये सुनकर शोर मचाना शुरू कर दिया इस पर पुलिस के दो सिपाही जो उसक्त बाग में ड्यूटी पर थे दोड़े चले आए और जमीला से पूछा बहन क्या बात है जमीला ने महमूद की तरफ देखा जो सहमा खड़ा था और कहा ये लड़का मुझसे छेड़ खानी कर रहा था जब से मैं इस बाग में दाखिल हुई ये मेरा पीचा कर रहा है सिपाईयों ने महमूद का सरसरी जाइजा लिया और उसको गरिफतार करके हवालात में दाखिल कर दिया लेकिन उसकी जमानत हो गई अब मुकदमा शुरू हुआ उसकी रुदाद में जाने की जरूरत नहीं इसलिए कि ये तफसील तलब है किस्सा मुक्तसर ये कि महमूद का जर्म साबित हो गया और उसे दो माह की कैदे बामुशक्कत हो गई उसके वालदین नादार थे इसलिए वो सेशन की अदालत में अपील ना कर सके महमूद सक्त परेशान था कि आखिर उसका कसूर क्या है उसको आखिर एक लड़की पसंद आ गई थी और उसने उसे चंद बातें करना चाहीं तो ये क्या जुर्म है जिसकी पादाश में वो दो माह कैदे बामुशक्कत भुकत रहा है जेल खाने में वो कई मरतबा बच्चों की तरह रोया उसको मसवरी का शौक था लेकिन उससे वहां चक्की पिस्वाई जाती थी अभी उसे जेल खाने में आए बीस रोज ही हुए थे कि उसे बताया गया कि उसकी मुलाकात आई है महमूद ने सोचा ये मुलाकाती आखिर कौन है उसके वालिद तो उससे सकत नारास थे वालिदा अपाहज थी और कोई रिष्टेदार भी नहीं थे सिपाही उसे दरवाजे के पास ले गया जो आहनी सलाखों का बना हुआ था उन सलाखों के पीछे उसने देखा कि जमीला खड़ी है वो बहुत हैरत जदा हुआ उसने समझा कि शायद किसी और को देखने आई होगी मगर जमीला ने सलाखों के पास आकर उससे कहा मैं आप से मिलने आई हूँ महमूद की हैरत में और भी अज़ाफा हो गया मुझसे? जी हाँ मैं माफी मागने आई हूँ कि मैंने जल्द बाजी की जिसकी वज़ा से आपको यहाँ आना पड़ा महमूद मुस्कुराया हाए उस जूद पशेमा का पशेमा होना जमीला ने कहा यह गालिब है? जी हाँ गालिब के सिवा और कौन हो सकता है जो इनसान के जजबात की तरज्मानी कर सके मैंने आपको माफ कर दिया लेकिन मैं यहाँ आपकी कोई खिद्मत नहीं कर सकता इसलिए कि यह मेरा घर नहीं है सरकार का है इसके लिए मैं माफी का खास्तगार हूँ जमीला की आँखों में आस्सु आ गए मैं आपकी खादिमा हूँ चंद मिनट उनके दरम्यान और बाते हुई जो महबत के एहदो पैमान थी जमीला ने उसको साबून की एक टिकिया दी मिठाई भी पेश की इसके बाद वो हर पंद्रा दिन के बाद महमूद से मुलाकात करने के लिए आती रही इस तोरान में उन दोनों की महबत उस्तवार हो गई जमीला ने महमूद को एक रोज बताया मुझे मौसी की सीखने का शौक है आज कल मैं खाद साब सलाम अली खान से सबक ले रही हूँ महमूद ने उससे कहा मुझे मुसवरी का शौक है मुझे यहां जेल खाने में और तो कोई तकलीफ नहीं मुशक्कत से मैं घबराता नहीं लेकिन मेरी तबियत जिस फन की तरफ मायल है उसकी तसकीन नहीं होती यहां कोई रंग है न रोगन कोई कागज है न पैंसल बस चक्की पीस्ते रहो जमीला की आँखें फिर आंसू बहाने लगी बस अब थोड़े दिन ही बाकी रह गए हैं आप बहार आएं तो सब कुछ हो जाएगा महमूद दो माह की कैद काटने के बाद बहार आया तो जमीला दर्वासे पर मौजूद थी उस काले बुर्के में जो अब भूसला हो चुका था और जगा जगा से फटा हुआ था दोनों आर्टिस्ट थे इसलिए उन्होंने फैसला किया कि शादी कर ले चुनाच्छे शादी हो गई जमीला के माबाब कुछ असासा छोड़ गए थे उससे उन्होंने एक छोटा सा मकान बनाया और पुर मसरत जिंदगी बसर करने लगे महमूद एक आर्ट स्टूडियो में जाने लगा ताके अपनी मसवरी का शौक पूरा करे जमीला खान साब सलाम अली खान से फिर तालीम हासल करने लगी एक बरस तक वो दोनों तालीम हासल करते रहे महमूद मसवरी सीखता रहा और जमीला मौसी की इसके बाद सारा असासा खत्म हो गया और नौबत फाकों पर आ गई लेकिन दोनों आर्ट के शिदाई थे वो समझते थे कि फाका करने वाले ही सही तोर पर अपने आर्ट की मेराज तक पहुँच सकते हैं इसलिए वो अपनी इस मौफलसी के जमाने में भी खुश थे एक दिन जमीला ने अपने शोहर को ये मुझदा सुनाया कि उसे एक अमीर घराने में मौसी की सिखाने की त्यूशन मिल रही है महमूद ने ये सुनकर उससे कहा नहीं ट्यूशन व्यूशन बकवास है हम आर्टिस्ट लोग है उसकी बीवी ने बड़े प्यार के साथ कहा लेकिन मेरी जान गुजारा कैसे होगा महमूद ने अपने फुस्डे निकले हुए कोट का कॉलर बड़े अमीराना अंदास में दृस्ट करते हुए जवाब दिया आर्टिस्ट को इन फजूल बातों का ख्याल नहीं रखना चाहिए हम आर्ट के लिए जिन्दा रहते हैं आर्ट हमारे लिए जिन्दा नहीं रहता जमीला ये सुनकर खुश हुई लेकिन मेरी जान आप मसवरी सीख रहे हैं आपको हर महीने फीस अदा करनी पड़ती है इसका बंदो बस भी तो कुछ होना चाहिए फिर खाना पीना है उसका खर्च लैदा है मैंने फिलहाल मसवरी की तालीम लेना चोड़ दी है जब हालात मुवाफिक होंगे तो देखा जाएगा दूसरे दिन जमीला घर आई तो उसके पर्स में पंदरा रोपे थे जो उसने अपने खामित के हवाले कर दी है और कहा मैंने आज से टूशन शुरू कर दी है ये पंदरा रोपे मुझे पेश की मिले है आप मसवरी का फंद सीखने का काम जारी रखे महमूद के मरदाना जजबात को बड़ी ठेस लगी मैं नहीं चाहता कि तुम मुलाजमत करो मुलाजमत मुझे करना चाहिए जमीला ने खास अंदाज में कहा हाए मैं आपकी गैर हूँ मैंने अगर कहीं थोड़ी देर के लिए मुलाजमत कर ली है तो इसमें क्या हरज है बहुत अच्छे लोग है जिस लड़की को मैं मुसीकी की तालीम देती हूँ वो बड़ी प्यारी और जहीन है ये सुनकर महमुद खामोश हो गया उसने मजीद गुफटगू ना की दूसरे हफ़ते के बाद वो पचीस रुपए लेकर आया और अपनी बीवी से कहा मैंने आज अपनी एक तस्वीर बेची है खरीदार ने उसे बहुत पसंद किया लेकिन खसीस था सिर्फ पचीस रुपए दी है अब उमीद है कि मेरी तस्वीरों की मारकेट चल निकलेगी जमीला मुस्कुराई तो फिर काफी अमीर आदमी हो जाएंगे महमुद ने उससे कहा जब मेरी तस्वीरें बिकना शुरू हो जाएंगी तो मैं तुम्हें ट्यूशन नहीं करने दूँगा जमीला ने अपने खाविंद की टाई की गिरा दूस्त की और बड़े प्यार से कहा आप मेरे मालिक हैं जो भी हुक्म देंगे मुझे तसलीम होगा दोनों बहुत खुश थे इसलिए कि वो एक दूसरे से महबत करते थे महमूद ने जमीला से कहा अब तुम कुछ फिकर ना करो मेरा काम चल निकला है चार तस्वीरें कल परसों तक बिक जाएंगी और अच्छे दाम वसूल हो जाएंगे फिर तुम अपनी मौसीकी की तालीम जारी रख सकोगी एक दिन जमीला जब शाम को घर आई तो उसके सर के बालों में धुनकियोई रूई का खुबार इस तरह जमा था जैसे किसी उधेर उम्र आतमी की दाड़ी में सफैद बाल महमूद ने उसे इस तफसार किया ये तुमने अपने बालों की क्या हालत बना रखी है मौसीकी सिखाने जाती हो या किसी जिनिंग फैक्टरी में काम करती हो जमीला ने जो महमूद की नई रिजाई की पुरानी रूई को धुनक रही थी मुस्कुरा कर कहा हम आर्टिस्ट लोग हैं हमें किसी बात का होश भी नहीं रहता महमूद ने हुक्के की नय मुँ में लेकर अपनी बीवी की तरफ देखा और कहा होश वाक कही नहीं रहता जमीला ने महमूद के बालों में अपनी उगलियों से कंगी करना शुरू की ये धुनकी हुई रूई का खुबार आपके सर में कैसे आ गया महमूद ने हुक्के का एक कश लगाया जैसा कि तुम्हारे सर में मौजूद है हम दोनों एक ही जिनिंग फैक्टरी में काम करते हैं सिफार्ट की खातिर मंटो की बाकियाते मंटो से जैसा हुक्क झातने हैं प्रञसद ने ऐसे में में आगाया जातने हैं तब कह बाको का फो से एक कि तुम्हास कि पे शोई रृदach